एक सरल व्यंजक पाने के लिए समान पदों को मिलाइए। यहाँ हमारे पास एक व्यंजक है पाँच के धन ऋण दो के ऋण ऋण एक के। यहाँ हमें इस व्यंजक को और सरलीकृत करना है और इसका सरलीकरण हम किस प्रकार से कर सकते हैं? इसका सरलीकरण करने के लिए मैं इस व्यंजक के समान पदों को जोड़ सकती हूँ। तो चलिए पता लगाते हैं कि इस व्यंजक में कौन-कौन से पद समान हैं। यदि मैं अपना पहला पद देखूं पाँच के और ये दूसरा पद देखूं मैं जो है ऋण दो के, तो ये दोनों ही पदों में एक चर है मेरे पास के, तो हम कह सकते हैं कि पाँच के और ऋण दो के समान पद हैं। तो यदि मैं पाँच के और ऋण दो के को जोड़ूं तो ये क्या हो जाएगा? तो ये बराबर होगा पाँच के ऋण दो के के, और यदि मैं पाँच के में से दो के घटा दूं तो मुझे क्या प्राप्त होगा? मुझे मिलेगा तीन के। और जैसा कि हम देख सकते हैं हमारे पास ये जो आखिरी पद है ऋण ऋण एक का, और हम जानते हैं कि दो ऋणात्मक संख्याओं का गुणन एक धनात्मक संख्या देता है, तो इसका अर्थ हुआ कि ऋण ऋण एक को मैं लिख सकती थी धन एक, और इसको मैं यहाँ भी लिख दूंगी। तो हम देख सकते हैं कि हमने इस व्यंजक को सरलीकृत करके इस रूप में लिख लिया। चलिए अब हम इस कोष्ठक में अपना उत्तर लिखते हैं और जांचते हैं कि ये सही है या नहीं। तीन के धन एक। जी हाँ, चलिए अब हम एक और सवाल हल करते हैं। एक सरल व्यंजक पाने के लिए समान पदों को मिलाइए। यहाँ हमारे पास एक व्यंजक है और हमें इसको और सरलीकृत करके सबसे न्यूनतम रूप में लिखना है। तो व्यंजक है ऋण तीन एक्स ऋण छः धन ऋण एक, और हम जानते हैं कि हम सिर्फ समान पदों को ही जोड़ सकते हैं। तो चलिए पता लगाते हैं कि इस व्यंजक में कौन-कौन से पद समान हैं। अगर मैं इस पद को देखूं तो इस पद में हमारे पास एक चर है, और क्या कोई और पद है इस व्यंजक में जिसमें कि चर मौजूद है? यहाँ है ऋण छः और बचा ऋण एक, ये दोनों पदों में तो चर नहीं है। इसका अर्थ हुआ ऋण तीन एक्स के समान यहाँ कोई दूसरा पद नहीं है। अब अगर हम बाकी बचे हुए पदों को देखें तो ऋण छः और ऋण एक दोनों ही एक अचर संख्याएं हैं, दोनों ही एक स्थिरांक हैं, और हम जानते हैं कि हम इन दोनों को आसानी से जोड़ सकते हैं। तो यदि मैं ऋण छः में ऋण एक जोड़ दूं तो मुझे क्या प्राप्त होगा? ये बराबर होता है ऋण छः ऋण एक के, और दो ऋणात्मक संख्याओं का योगफल भी एक ऋणात्मक संख्या देता है, और ये बराबर होता है ऋण सात के। तो इसका अर्थ हुआ कि मैं इस व्यंजक को लिख सकती थी ऋण तीन एक्स ऋण सात के बराबर। तो चलिए अब हम इस कोष्ठक में अपने उत्तर को लिख देते हैं और देखते हैं कि ये सही है या नहीं। मैं यहाँ पे लिखूंगी ऋण तीन एक्स ऋण सात। चलिए इसको जांचते हैं। जी हाँ, ये उत्तर बिल्कुल ही सही है।